नमस्कार। आज रुपया अमेरिकी डॉलर के सामने फिर कमजोर हो गया। ये सात पैसे टूटकर इक्यासी दशमलव इक्यासी के स्तर पर पहुंच गया। रुपए के एक्सचेंज रेट में ये तो उतार चढ़ाव होता रहेगा, लेकिन आपका पसंदीदा कार्यक्रम MoneyTime बिना किसी उतार चढ़ाव के हमेशा की तरह अपने तय समय पर फिर हाजिर है। मैं हूं अभिषेक, स्वागत है आपका Money nine पर, जहां मिलती हैं आपको जेब और जिंदगी से जुड़ी हुई खबरें। चलिए शुरू करते हैं आज का सिलसिला। पहली खबर है मंदी से जुड़ी हुई। आइए जानते हैं नीति आयोग के पूर्व उपाध्यक्ष का क्या कहना है मंदी को लेकर। नीति आयोग के पूर्व उपाध्यक्ष राजीव कुमार ने दुनिया के मंदी में जाने की बढ़ती आशंकाओं के बीच कहा है कि भारत इससे अछूता रहेगा। उन्होंने कहा है कि अनिश्चित वैश्विक परिस्थितियों से भारतीय अर्थव्यवस्था प्रभावित तो जरूर हो सकती है, लेकिन अगले वित्त वर्ष यानी दो हज़ार तेईस चौबीस में भारतीय अर्थव्यवस्था छह से सात फीसदी की दर से बढ़ेगी। कुमार ने कहा कि अमेरिका, यूरोप, जापान और चीन की अर्थव्यवस्थाएं नीचे आ रही हैं। ऐसे में यह स्थिति आने वाले महीनों में वैश्विक अर्थव्यवस्था को मंदी की ओर ले जा सकती है। कुमार ने कहा कि अच्छी बात यह है कि भारत में मंदी की ऐसी कोई आशंका नहीं है। बिगड़ती अंतर्राष्ट्रीय स्थिति का हवाला देते हुए हाल ही में वर्ल्ड बैंक और I am F ने भारतीय अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर के अनुमान को घटा दिया है। भारत की ग्रोथ रेट पर पड़ी एक और चोट। जी हां, गोल्डमैन सैक्स ने भी वर्ष दो हज़ार तेईस के लिए भारत की जी डी पी अनुमान को घटा दिया है। गोल्डमैन सैक्स का कहना है कि दो हज़ार तेईस में भारत की जी डी पी ग्रोथ रेट पाँच दशमलव नौ फीसदी रहेगी। अमेरिका की इस वित्तीय सेवा कंपनी का मानना है कि दिसंबर में होने वाली आर बी आई की मौद्रिक नीति समीक्षा बैठक में केंद्रीय बैंक रेपो रेट में करीब आधा फीसदी की बढ़ोतरी करेगा। इतना ही नहीं, फरवरी में रेपो रेट बढ़कर छह दशमलव सात पाँच फीसदी तक होने का भी अनुमान गोल्डमैन सैक्स ने जताया है। रेपो रेट का बढ़ना आपके लिए कोई अच्छी खबर नहीं है, क्योंकि ऐसा होने पर बैंक भी सभी तरह के कर्ज महंगे कर देंगे और देश में लोन की दरें बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी। U P I transaction की लिमिट तय करने जा रही है सरकार। आइए जानते हैं इससे किसको होगा नुकसान। Third party U P I payment के लिए ट्रांजैक्शन की लिमिट जल्द तय हो सकती है। N P C I third party U P I payment के कुल ट्रांजैक्शन लिमिट को तीस फीसदी तक सीमित करने के फैसले पर आर बी आई से बात कर रही है। N P C I transaction limit के नियम को इकतीस दिसंबर दो हज़ार बाईस तक लागू करना चाहती है।
अगर यह फैसला होता है तो गूगल पे और फोन पे का एकाधिकार मार्केट में जल्द खत्म हो सकता है। अभी ट्रांजैक्शन की कोई लिमिट नहीं है, जिसके कारण गूगल पे और फोन पे की हिस्सेदारी बढ़कर अस्सी फीसदी तक पहुंच चुकी है। हालांकि इंडस्ट्री इस नियम के लागू करने के लिए अभी और समय मांग रही है। एक और खुदरा महंगाई अक्टूबर में घटी है तो वहीं दूसरी ओर दूध महंगा हो गया है। मदर डेयरी ने दिल्ली एन सी आर में फुल क्रीम दूध का दाम एक रुपये प्रति लीटर और टोकन वाले दूध का दाम दो रुपये प्रति लीटर बढ़ा दिया है। नई दरें सोमवार से लागू हो गई हैं। मदर डेयरी ने कहा है कि यह लागत बढ़ने के चलते उसने यह मूल्य बढ़ोतरी की है। दिल्ली एन सी आर में प्रतिदिन तीस लाख लीटर से अधिक दूध की आपूर्ति करने वाली मदर डेयरी ने इस साल दूध की कीमतों में चौथी बार बढ़ोतरी की है। अब मदर डेयरी का फुल क्रीम दूध जो है वो चौंसठ रुपए लीटर मिलेगा। वहीं टोकन वाले दूध की कीमत पचास रुपए लीटर होगी। दूध के बाद मोबाइल रिचार्ज में भी आई महंगाई। देश की दूसरी सबसे बड़ी टेलीकॉम कंपनी भारती एयरटेल ने अपने अट्ठाईस दिन वाले मोबाइल फोन सर्विस प्लान के लिए मिनिमम रिचार्ज की कीमत करीब सत्तावन फीसदी बढ़ा दी है। हालांकि अभी हरियाणा और उड़ीसा सर्कल में ही यह बढ़ोतरी की गई है, लेकिन जल्द ही इसे अन्य सर्कलों में भी लागू किया जा सकता है। हरियाणा और ओडिशा सर्कल में अट्ठाईस दिन के लिए अब यूजर्स को मिनिमम एक सौ पचपन रुपये का रिचार्ज कराना होगा। इससे पहले ये प्लान सिर्फ निन्यानवे रुपये का था। नए एक सौ पचपन रुपये वाले प्लान में कंपनी अपने यूजर्स को अनलिमिटेड कॉलिंग, एक जी बी डाटा और तीन सौ एस एम एस देगी। कंपनी ने कहा है कि उसने अभी ट्रायल के लिए हरियाणा और ओडिशा में ये प्लान पेश किया है। ट्रायल के परिणामों के आधार पर इसे पूरे देश में लागू किया जाएगा। अगर आप स्मॉल कैप कंपनियों में निवेश कर कमाना चाहते हैं मोटा मुनाफा, तो महिंद्रा मनुलाइफ म्यूचुअल फंड लेकर आया है आपके लिए एक नई scheme. Asset management company Mahindra Manulife mutual fund ने एक नई स्मॉल कैप स्कीम लॉन्च की है। ये एक open ended equity fund scheme है जो प्रमुखता से स्मॉल कैप स्टॉक में निवेश करेगी। ये फंड सब्सक्रिप्शन के लिए इक्कीस नवंबर को खुल चुका है और पाँच दिसंबर को बंद होगा। इस फंड में मिनिमम पैंसठ फीसदी एसेट एलोकेशन स्मॉल कैप कंपनियों के इक्विटी और इक्विटी रिलेटेड इंस्ट्रूमेंट में किया जाएगा। म्यूचुअल फंड हाउस का दावा है कि ये स्कीम लॉन्ग टर्म में वेल्थ क्रिएट करने में मददगार होगी। क्या आप भी नया घर खरीदने की योजना बना रहे हैं? तो ये खबर जरूर देख लें। देश के आठ प्रमुख शहरों में इस वर्ष जनवरी से लेकर सितंबर के दौरान लागत में बढ़ोतरी और मांग में मजबूती के चलते घर की कीमत करीब पाँच फीसदी बढ़ गई है। प्रॉप टाइगर डॉट कॉम के मुताबिक इस साल सितंबर तिमाही के अंत में आठ शहरों के प्राथमिक बाजारों में आवासीय संपत्तियों की औसत कीमत छह हज़ार छह सौ से लेकर छह हज़ार आठ सौ रुपये प्रति वर्ग फुट थी, जो दो हज़ार इक्कीस की दिसंबर तिमाही के अंत में छह हज़ार तीन सौ से छह हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति वर्ग फुट थी। यह वृद्धि सीमेंट और स्टील जैसे प्रमुख कच्चे माल के दाम बढ़ने की वजह से हुई है। मई के बाद से होम लोन पर ब्याज दरों में लगभग दो फीसदी की बढ़ोतरी के बावजूद मजबूत मांग से आने वाली तिमाही में घरों की कीमत और बढ़ने की संभावना है। अगले साल बजट को लेकर शुरू हुई तैयारियों के बीच उठी इनकम टैक्स घटाने की मांग। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने सोमवार को बजट से पहले होने वाली बैठकों की शुरुआत कर दी है। उद्योग मंडल भारतीय उद्योग परिसंघ यानी सी आई आई ने इनकम टैक्स की दर घटाने, जी एस टी कानून के दायरे से अपराध श्रेणी को बाहर करने और कैपिटल गेन्स टैक्स पर फिर से विचार करने का अनुरोध किया है। सी सी आई ने कहा है कि व्यक्तिगत इनकम टैक्स स्लैब में कटौती करने से खर्च योग्य आय बढ़ेगी, जिससे मांग चक्र में तेजी आएगी। इसके अलावा बजट में रोजगार बढ़ाने के उपायों पर ध्यान देने और टैक्स आधार बढ़ाने के लिए जी एस टी स्लैब को युक्तिसंगत बनाने की भी वकालत की गई है। सोना खरीदने वालों के लिए अब है हमारी यह खबर। विदेशी बाजारों में बहुमूल्य धातुओं की कीमतों में गिरावट के बीच सोमवार को दिल्ली सराफा बाजार में सोना चार सौ आठ रुपये टूट गया। यहां अब सोने की कीमत बावन हजार आठ सौ सैंतालीस रुपये प्रति दस ग्राम हो गई है। सोने की तरह चांदी भी पाँच सौ चौरानवे रुपये के नुकसान से इकसठ हजार पचहत्तर रुपये प्रति किलोग्राम पर आ गई। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सोना नुकसान के साथ सत्रह सौ पैंतालीस डॉलर प्रति औंस पर और चांदी बीस दशमलव आठ तीन डॉलर प्रति औंस पर कारोबार कर रही थी। बाजार विश्लेषकों का कहना है कि निवेशक फेडरल रिजर्व की मौद्रिक नीति के रुख पर कुछ नए संकेतों का इंतजार कर रहे हैं, इसलिए बाजार में अभी सोने चांदी की मांग कमजोर है। अब आज की हमारी खबर है, जो आखिरी खबर है वो है रोजगार से जुड़ी हुई। देश के संगठित क्षेत्र में लगातार नौकरियां बढ़ रही हैं। ई पी एफ ओ ने सितंबर महीने में सोलह लाख बयासी हजार नए सदस्य अपने साथ जोड़े हैं। श्रम मंत्रालय ने कहा है कि पेरोल डेटा की साल दर साल तुलना में नेट मेंबरशिप में नौ दशमलव चौदह फीसदी की बढ़ोतरी जो है वो सितंबर दो हज़ार बाईस के दौरान हुई है। लगभग दो हज़ार आठ सौ इकसठ नई कंपनियों ने कर्मचारी भविष्य निधि के तहत अपने कर्मचारियों को सामाजिक सुरक्षा कवर देने के लिए एनरोलमेंट किया है। आंकड़ों से पता चलता है कि महीने के दौरान जोड़े गए कुल सोलह लाख बयासी हजार सदस्यों में से लगभग नौ लाख चौंतीस हजार नए सदस्य पहली बार ई पी एफ ओ के दायरे में आए हैं।
नए सदस्यों में सबसे अधिक संख्या अठारह से इक्कीस वर्ष के आयु वर्ग के कर्मचारियों की है। तो ये थी आज की हमारी तमाम बड़ी खबरें और ज़रूरी खबरें। उम्मीद है आपको ज़रूर पसंद आया होगा हमारा ये कार्यक्रम। अगर आप रोज़ इस तरह की काम की खबरें सुनते हैं और देखते रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और हाँ, अपनी पसंद और नापसंद बताने के लिए कमेंट जरूर करें। अगर आप Money nine के अन्य खास कार्यक्रमों को भी देखना चाहते हैं तो Money nine ऐप को जरूर डाउनलोड कर लें। अब आपसे मुलाकात होगी कल, तब तक के लिए शुभ रात्रि।